कोरोना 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 ये शब्द दर्व के दूसरे नाम बन चुके हैं अगर कोई ची के एकासे तो लोग उन्हें घूरने लगें लेकिन जानकारी का भी बेहद आब आवे अब अगर पूछा जाए कि किसी को कोरोना हो जाए तो कैसे पता लगा जाए हमेसे कहीं लोग इस सवाल का जवाब नहीं दे सकते तो इस वीडियो में हम इसी टॉपिक को क्लियर करेंगे तो वीडियो को पूरी एंट तक दिखना मत भूलियेगा मेरे नाम है साथक जैन और चलिए वीडियो शुरू करते जिन लोगों में कुछ खाश लक्षण नजर आ रहे हैं उन लोगों को सेल्फ आईशोलेशन में रखा जा रहा है ताकि कुरुना वाइरस को आगे फैलने से रोका जा सके अगर आपको बुखा रहे या लगाटार खासी हो रही है तो आपको और आपकी फैमली को 14 दिन तक घर में लेना चाहिए लेकिन अगर आपका बुखा ठीक नहीं हो रहा है और आपको अंदर से बहुत अजीब सा महसूस हो रहा है तो आपको अपने नजदीकी क्लिनिक्स में टेस्ट करवा लेना चाहिए लेकिन आपको पता किसे चलेगा कि आपको जब बुखार है वो साधारन बुखार है yeah coronavirus का attack है दरासल coronavirus के दो प्रमुख लक्षन हैं जो सबसे पहला है वो यह है कि लगातार सूकिंक आसी आना और दोसरा है बीमार हो जाना अगर किसी में यह दोनों लक्षन है तो उनको साफदान हो जाने की जरूरत है अगर आप बहुत जादा चीक रहे हैं या आपकी नाग भे रही है या आपको थोड़ा सा भी सिर्दर्द हो रहा है तो आपके बुखार आने के तैंस बढ़ जाते लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपको कोरोना वाइरस हो जाए आपको ढरने के बिल्कुल जरूरत नहीं है दरासल इसका मतलब ये है कि आप खास रहे हैं लेकिन कोई भी बलगम नहीं आ रहा है यानि कि टिशू में कोई भी चिपचिवा प्रदार्थ नहीं दिखाई दे रहा है लगातार खासी का मतलब है कि आप बार-बार खासे जा रहे हैं यानि कि आपको अपना गला साफ करने की बार-बार जरूरत महसूस हो रही है कैसे पता लगाया जाए कि आपको जो बुखार है क्या वो कोरोना वाइरस हो बुखार है सबसे पहली बात अगर आपको बुखार है तो आपको पता चली जाएगा तगनी की टोर पे अगर आपके शरीर का तापमान 37.8 डिगरी सेल्सियेस या 100 फेरेनाइट से जादा है तो आपको बुखार हो सकता है अगर आपकी बाद सर्वा मिल्टर नहीं भी है तो आपको अपने शरीर को छुने पर पता चली जाता है या फिर आपको अंदर से मैसूस हो जाता है कि आपको बुखार जैसा लग रहा है या फिर कोई आपकी बॉड़ी को छूता है तो उनको भी पता चल दाता है कि आपको थोड़ा सा बुखार जैसा लग रहा है अगर आपको इन में से कोई भी एक लक्षन मैसूस हो रहे हैं तो आपको और आपकी फैमिली को 14 दिन तक घर में रहने की जरूरत है और अगर आप अकेले रह रहे हैं तो आपको साथ दिन तक अपने घर में रहने की जरूरत है और अगर आपका सरदी और बुखार ठीक नहीं हो रहा है तो आपको डारने की बात नहीं है आप अपने नज़दी की क्लिनिक्स में अपना टेस्ट और चेक अप करवा ले याद रखे साथ दा नहीं बचावे इसलिए अपना खयाल रखे और अपनी फैमिली का भी खयाल रखे दोस्तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए यह व्रोस देखने गलियो तो ओल कर मेरे यह सुरक्सेद रखे